दिव्य औषधि है, यह दिव्य ज्योतिष है, यह तांत्रिक है, यह औषधियों में श्रेष्ठ है। और हम आप लोगों के बीच में इसलिए लेकर आए हैं कि यह औषधि हमारे और आपके बीच में एक नमस्कार साथियों, आप देख रहे हैं Narendra gav wallah यूट्यूब चैनल। हम अपने चैनल पर आप सभी का स्वागत करते हैं। मैं हूं नरेंद्र मौर्य। आप लोगों के बीच में हम आज मदार का पौधा लेकर आए हैं, जो कि यह औषधीय गुणों से परिपूर्ण है और यह दिव्य औषधि है। <clears throat> हम आपको बता दें कि यह एक ऐसा पादप पौधा है कि यह ज्योतिष भी है, यह तांत्रिक भी है, यह औषधि भी है और यह एक झाड़ है। यह इस झाड़ को हम आपको पहले यह बता दें कि इसका नाम क्या है, यह कहाँ कहाँ पाया जाता है और <clears throat> इसका औषधीय गुण क्या है, या इसका तांत्रिक गुण क्या है, ज्योतिष गुण क्या है, यह कहाँ कहाँ काम करता है हमारे जीवन में, यह किस प्रकार से काम करता है, इस पौधा को छूने से क्या हानियां हो सकती है, उसके सावधानी के विषय में हम आपको बताएंगे, इसके गुणों के विषय में बताएंगे, यह हमारे ऊपर किस प्रकार से काम करता है, हमारे ऊपर किस मनुष्यों को, पुरुषों को, स्त्रियों को, बच्चों को, पशुओं को किस मर्ज में यह निदान करता है। तो सबसे पहले हम चलते हैं आपको इसका नाम बताने कि यह मुख्य रूप से इसका नाम क्या है। तो आपको बता दें कि इसका इंग्लिश नाम है सोडोम एप्पल, इसका वनस्पति नाम है केलोट्रोपिस जिज एंट, केलोट्रोपिस जिज एन टी इसका नाम है और हिंदी में इसे मदार कहते हैं, क्षेत्रीय भाषा में भी मदार कहते हैं। हम भारत के उत्तर प्रदेश से बोल रहे हैं, इस जनपद जिला मिर्जापुर से। तो हम आपको बता दें कि इसका संस्कृत नाम मंदार, मदार, आर्क, ऑर्क और एकवन भी कहते हैं, कहीं कहीं अकौवा भी कहते हैं। अब आपको बता दें कि एकवन किस, क्यों कहते हैं। एकवन इसलिए कहते हैं क्योंकि यह <clears throat> पौधा जंगलों में, उष्णकटिबंधीय क्षेत्रों में, पहाड़ों पर, पत्थरों में, यह मरुस्थल में, रेगिस्तान में सभी जगह यह पौधा पाया जाता है और जहां पाया जाता है बहुत ज्यादा मात्रा में उसे इसे एक वन कहते हैं। एक वन अक, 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 अर्क इसका नाम होने के कारण इसे अकवन कहते हैं। अब इसको, इससे हमें क्या सावधानियां बरतनी है, यह पौधा किस प्रकार से हमारे शरीर को नुकसान पहुंचा सकती है और उसका निदान हम आपको सबसे पहले बता दें, क्योंकि अगर कोई असावधानी हो गई तो उसका निदान भी जरूरी है, क्योंकि यह निदान आज तक राज रह चुका है आप सबके बीच में। आई जाती है। पहला तो श्वेतार्क देख रहे हैं आप, दूसरा रक्तार्क और तीसरा नीलांबर, नीलार्क जिसे कहते हैं, और उसका नीलार्क को राजार्क भी कहते हैं।
जो नीला वर्ग का होता है उसे राजार्क कहते हैं, लेकिन भारत में मुख्यतः सिर्फ़ दो मदार ही पाई जाती है। आ, एक सफ़ेद मदार, एक पिंक कलर लिए हुए यह मदार पाई जाती है। सभी मदारों के गुण समान है, लेकिन इसके फूल, इस मदार के फूल का जो उपयोग है, सिर्फ़ हम औषधीय गुण अगर फूल में कहे तो सफ़ेद मदार से ही हम लेते हैं। अब आ जाइए कि जो दूध चला जाए आँख में तो उसका क्या उपचार है। तो उसका उपचार यह है कि इसमें बहुत ज़्यादा दिक्कत नहीं होती है, लेकिन यह दूध आँख में जाने से जलने लगती है आँख, और यह बहुत गर्म तासीर की होती है। अगर पेट में चला जाए तो ज्वाला फूक देती है, गर्मी फूक देती है, आंख में जाने से आंख जलने लगती है। इसका सिर्फ़ एक उपचार है, डॉक्टर के पास जब तक हम नहीं पहुंच पा रहे हैं तो इसका सिर्फ़ एक उपचार है कि 10 दाना, 15 दाना या 20 दाना बाजरा, बाजरा अगर आप सुन पा रहे हो तो बाजरे की दाने को मुंह में डालकर एक मिनट तक चबाएं, इतना चबाएं कि पूरा लार बन जाए, पानी बन जाए, और उस उस बाजरे को किसी पात्र में हम थूक दें और साफ कपड़ा से हम उसको छान कर एक बूंद आंख में डाल देंगे, आंख एकदम स्वस्थ हो जाएगी और आपको कहीं जाने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी, तुरंत इसका जलन खत्म हो जाएगा। तो आज हम आपको बता दें कि हम सिर्फ दूध पर ही चर्चा करेंगे, इसके दूध का क्या उपयोग, क्या गुण गुण है और कहां कहां किस मर्ज में काम आता है। तो पहला तो ये हो गया आंख में दूध जाने से। दूसरा, अगर किसी को अधकपारी हुआ है, समल माई बाई हुआ है, जिसे आधा सीसी भी कहते हैं, आधा सर दर्द करता है और एक टाइम दर्द करता है, किसी को शाम के टाइम में, किसी को सूर्योदय होते ही दर्द करने लगता है और वह 12 बजे तक दर्द करता है, उसके बाद स्वस्थ हो जाता है, उसके बाद धीरे धीरे आराम हो जाता है। जब सर दर्द करने लगता है तो ब्रेन की ये एक आध ठो नसियां आपको देखेंगे, इधर की इधर की हरी दिखाई देने लगती है, उभर जाती है। तो कुछ नहीं करना है सुबह। और एक बात और आपको बता दें, इसका दूध या कोई भी औषधि का प्रयोग हम सूर्य उदय के पहले करें, मद, खास करके मदार के दूध को अगर हम अपने औषधि गुण के लिए ले रहे हैं तो सूर्य उदय के पहले ही पेड़ के पास आ जाएं और इस पेड़ के से दूध निकालें और औषधि गुण में प्रयोग लाएं। इसका तीसरा, कि अगर समलबाई हुआ है, अधकपारी हुआ है, आधा सीसी हुआ है तो हम आपको बता दें कि इसका उपयोग हम लेंगे। एक बतासा ले लीजिए या एक डेली गुड़ ले लीजिए, बढ़ जाती है। तो कुछ नहीं करना है सुबह। और एक बात और आपको बता दें, इसका दूध या कोई भी औषधि का प्रयोग हम सूर्य उदय के पहले करें। मद, खास करके मदार के दूध को अगर हम अपने औषधि गुण के लिए ले रहे हैं तो सूर्य उदय के पहले ही पेड़ के पास आ जाएँ और इस पेड़ के से दूध निकालें और औषधि गुण में प्रयोग लाएँ। इसका तीसरा कि अगर समलबाई हुआ है, अधकपारी हुआ है, आधा सीसी हुआ है तो हम आपको बता दें कि इसका उपयोग हम लेंगे। एक बतासा ले लीजिए या एक डेली गुड़ ले लीजिए और इसके पत्ते को ऐसे ही तोड़ेंगे। इसके पत्ते को ऐसे ही तोड़ेंगे, आप देख पा रहे हैं इसमें से दूध निकल रहा है। इस दूध को उस बतासे में एक बूंद ऐसे चुआ देना है। ए ए ए। एक बूंद अगर दूध चू गया और बस कुछ नहीं करना है, मुँह में रखकर निगल जाना है। बतासा नहीं है तो गुड़ की एक डेली ले ले, डेली में एक बूंद चुआ ले और उसको निगल जाना है और सात दिन निगलना है। अधकपारी खत्म। लेकिन इसमें एक बात की ध्यान देना है कि अगर अधकपारी है तो तीसरे दिन जैसे ही दूध को खाएँगे, सर दर्द खत्म हो जाएगा, उसके बाद आपको चार दिन तक और खाना पड़ेगा। लेकिन अगर तीसरे दिन अगर यह दर्द नहीं आराम हुआ तो चौथे दिन आप बंद कर दीजिएगा, इसलिए कि यह अधकपारी फिर नहीं है, यह समलबाई नहीं है, क्योंकि सर और भी कारण से दर्द करता है, ब्रेन में जैसे ट्यूमर, पेट में गैस बन रही है, लाद में गर्मी है, तो इन सब कारण से अगर सर दर्द कर रहा है तो दर्द नहीं जाएगा। चौथे दिन आपको छोड़ दीजिए, छोड़ देना पड़ेगा, छोड़ दीजिएगा। तीसरी बात, तो हाँ दोस्तों, हम आपको बता रहे थे कि अब दूध का तीसरा प्रयोग, सेम यही विधि अगर किसी को पाइल्स है, बवासीर है, खूनी बवासीर है, बादी बवासीर है, एक एक गिलास लैट्रिन जाते समय अगर ब्लड गिर रहा है पैखाने के साथ, तो आपको बता दें कि सिर्फ यही विधि दूध बतासे में डालकर निगल जाइए और सात दिन निगलिएगा, आपका पाइल्स खत्म। उसके बाद एक हफ्ता का फिर आतर देकर फिर एक हफ्ता खा लीजिएगा।
आपका पाइल्स खत्म। और एक बात, पाइल तो पाइल्स तो खत्म हो जाएगा, लेकिन पेट को आपको साफ रखना पड़ेगा। उस विषय पर अगले वीडियो में हम चर्चा करेंगे। और तीसरा, इसका तीसरा चौथा अब हम आपको गुण बताने जा रहे हैं, जो कि दूध से, इसके पत्ते से, इसके पत्ते का एक एक उपयोग यह बताने जा रहे हैं, जो कि किसी भाई को, किसी बहन को फूल हो गया हो, भाई को, किसी बहन को फूल हो गया हो शरीर, शरीर पर, जो कि हिंदू धर्म में उन बच्चे का शादी विवाह नहीं होता, उसे अशुभ मानते हैं, और अगर वह फूल हो गया तो उसका इलाज कहीं नहीं है, लोग पैसा फूक कर परेशान हो जाते हैं। तो आपको हम इसका इलाज बताते हैं। इसके एक पत्ते को तोड़ लेना है, 25 ग्राम तेल में इसको पीस कर 25 ग्राम तेल में और चाहे खड़े तेल में डालकर इतना पका दीजिए कि यह काला हो जाए। इसको छान कर रोज एक मिनट सुबह, एक मिनट शाम आप इस तेल को लगाइए और <clears throat> फूल खत्म हो जाएगा। अगर आपको एक दिन लगाने से, दो दिन लगाने से यह नहीं आपको रिजल्ट मिलेगा, आप इसको कम से कम एक महीना, दो महीना, तीन महीना लगाइएगा, आपको रिजल्ट दस रोज, पंद्रह रोज बाद मिलने लगेगा। ब्लैक हेड आने लगेगा, ब्लैक जैसा आने लगेगा, चमड़ी के नेचुरल नेचुरल त्वचा में दिखाई देने लगेगी और दो महीना, तीन महीना आप लगा लेंगे तो नेचुरल त्वचा आ जाएगी। इसका चौथा और पांचवा उपयोग हम आपको बता रहे हैं कि अगर किसी को दाद, खाज, खजुली, अपरस, उकवत, एक्जिमा चर्म रोग में इतना मर्ज आए, मर्ज होते हैं कि दाद, खाज, खजुली, अपरस, उकवत, एक्जिमा, कुछ कुछ उकवत तो ऐसे हैं कि जो कि खजुआते खजुआते पूरी चमड़ी को खत्म कर देते हैं और दाना निकल आता है और पानी बहने लगता है, कोढ़ जैसा दिखने लगता है। उसका उपचार सिर्फ मदार के पत्ता से है। इसके एक पत्ता को <clears throat> इसके एक पत्ता को पीस कर 50 ग्राम तेल में सेम विधि इतना पका दीजिएगा कि यह काला हो जाए। इस पत्ते को, इस तेल को आप लगाइएगा और आपकी खाज, खजूली, अपरस, उकवत, एक्जिमा खत्म हो जाएगी। तो हाँ मित्रों, हम आपको बता रहे थे पचवा और अब छठवां आपको इस मदार का उपयोग बताने जा रहे हैं। ध्यान से सुनिएगा, वीडियो को काटिए मत और दौड़ाइएगा मत, नहीं छूट जाएगा। तो इसका पचवा और छठवां उपयोग हम आपको बताने जा रहे हैं गुलखुल का।
अगर किसी आदमी के पैर में गुलखुल हो गया, गुलखुल कैसे होता है कि गुलखुल कहीं अगर हमारा उगैने गोड़े इस पैर से हम चल रहे हैं और कहीं ठुकरा गए तो चमड़ी वहाँ की चोट खा जाती है, तो वह कुछ दिन बाद दर्द करने लगती है पैर पर। अगर कोई फिर एक छोटा सा छर्रा भी उस पर पड़ा तो हमसे बर्दाश्त नहीं होता, दर्द करने लगता है। उसको कुछ नहीं करना है, उसको सुबह सूर्योदय के पहले, सूर्योदय के पहले आना है मदार के पास, ऐसे ही एक पत्ता को तोड़ना है और उस गुलखुल पर ऐसे रख कर गिरा देना है और दो मिनट तक वहीं बैठे रहे, उसके बाद घर चले जाएं। ऐसे ही दस रोज अगर हम कर लें तो वह एक बार खत हो जाएगा। खत हो जाने के बाद इसमें आप तेल दूध डालना बंद कर दीजिएगा, फिर आप उसको उपचार कीजिएगा, आपका गुलखुल खत्म। इसका छठवां उपयोग आपको बता, बता रहे हैं कि जैसे मुनाई गड़ गया, हाथ में मुनाई, बैर के सीजन में बच्चे बैर तोड़ने चले जाते हैं, तो जो बैर का जो कांटा होता है वह इतना महीन होता है कि उसके नोक को हम सूक्ष्मदर्शी से ही देख पा सकते हैं। वह मुनाई बच्चों के अगर यहाँ अंगुली में यहाँ पर अगर कहीं चुभ गया तो टूट जाता है और वह फिर उसका कोई उपचार नहीं है, वह वहाँ पर ऑपरेशन नहीं होता, वह पक जाएगा, बच्चा रात दिन रोता रहेगा, खाना नहीं खाएगा। उसका एक उपचार है कि उसके सुबह सूर्योदय के पहले मदार का दूध उसके जहाँ पर वह मुनाई गड़ा हुआ है वहाँ पर एक बूंद रख दे, सुबह शाम तक यह पककर बाहर कर देगा और बच्चा स्वस्थ हो जाएगा। यहीं से हम अपने वीडियो को विदा लेते हैं वीडियो से, और आपको इस मदार पर पांच वीडियो हम आपको देंगे, part one, part two, part three, part four, part five. आप आगे वीडियो देखिएगा तो आपको फूल का, इसके तने से, इसके जड़ से, इसके पत्ते से हमारा क्या उपयोग है हम आपको आगे बताएंगे।